हेलो ट्रेडर्स, उम्मीद है कि आप अच्छे होंगे और अपने अपने घर पे सेफ होंगे। आज के इस वीडियो के जरिए में 14 जनवरी के लिए यानी शुक्रवार के लिए तीन best intraday stock लेके आ चुके हैं, जिनके ऊपर हम प्रेडिक्शन करने वाले हैं और इसका पीछे का लॉजिक भी मैं आपको बताने वाला है कि एक्सपायरी डे में यानी शुक्रवार को ये तीन stock क्यों आपके लिए बेस्ट होने वाला है। कल के लिए यानी 14 जनवरी के लिए हमारा जो पहला stock होगा वो होगा एच सी एल टेक्नोलॉजीज। इस stock देखिए एक अच्छा खासा सपोर्ट जोन में यह ख़त्म हुई है आज, तो हो सकता है कि कल मार्केट यहाँ से सपोर्ट ले, क्योंकि देखिए मार्केट ने ऑलरेडी इस लाइन पर एक बार सपोर्ट ले चुका था। तो इससे पहले भी अगर देखें तो यहाँ पर एक बार ये रिजेक्शन भी हुआ था, रिजेक्शन लेके नीचे की तरफ भी गया था। तो इसका मतलब ये सपोर्ट जोन एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है। तो इस हो सकता है काल मार्केट जो है यहाँ से सपोर्ट लेके ऊपर की तरफ चले जाए। अगर मार्केट ने कल यहाँ पर सपोर्ट लेते हैं तो हम इस stock को जो है सबसे पहले बाय करेंगे। आप जो इस लाइन देख रहे हैं, इस लाइन जो है तकरीबन बारह सौ सत्ताईस रुपया पे है। तो हमें आज जब भी यहाँ पर दो तीन कैंडल बन जाता है, यानी जब भी ये बारह तेरह सौ उनासीस रुपये पे जाएंगे तो अभी हम इस stock को जो है बाय करेंगे। और हमारा जो पहला टारगेट होगा होगा तेरह सौ अड़तीस रुपया और हमारा दूसरा टारगेट होगा तेरह सौ उनचास रुपया का, और हम तेरह सौ तेईस रुपये पे स्टॉप लॉस लेके चल सकते हैं। वही अगर मार्केट ने इस सपोर्ट लेवल को तोड़ के इसका नीचे आ जाता है, यानी ब्रेक डाउन अगर दे देता है, आप ये जो सपोर्ट लेवल देख रहे हैं हो सकता है कि इसका नीचे भी आ जाए और कभी भी आ सकते हैं, एक दो घंटा, एक घंटा या सुबह भी आ सकते हैं। अगर इसका नीचे आ जाए तो हम इस stock को जो सबसे पहले सेल करेंगे। आप जो देख सकते हो ये जो लेवल देख रहे हैं आप, ये लेवल होता है तकरीबन तेरह सौ पच्चीस रुपये का लेवल। इसके नीचे जब भी आएंगे यानी हम इस stock को जो है तेरह सौ इक्कीस रुपये पे हम सेल करेंगे और हमारा जो पहला टारगेट होगा तेरह सौ ग्यारह रुपये का और दूसरा टारगेट होगा बारह सौ अट्ठानबे रुपये का, और हम तेरह सौ उनतीस रुपये पे हम स्टॉप लॉस लेके चल सकते हैं। 14 जनवरी के लिए हमारा जो दूसरा stock होगा वो होगा Adani port special. Adani port special का इस stock में देखिए इसका जो रेजिस्टेंस जोन है और इसका जो सपोर्ट जोन है ये दोनों ही एक ही पॉइंट में कल देखने को मिल सकता है। इससे इसका मतलब कि कल मार्केट या तो ब्रेक डाउन मिलेगा या तो ब्रेकआउट। तो हमें इंतज़ार ये करना है कि दोनों में से कौन सा मिले। अगर ब्रेक डाउन मिल जाता है तो मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पर ब्रेक डाउन ही मिलेगा, यानी इसका जो सपोर्ट लेवल है इसे ही तोड़ के इसका नीचे आएगा। अगर इसमें इस लेवल को तोड़ देता है यानी सात सौ इकहत्तर रुपया के पास जाते हैं तो हम इस stock को जो सबसे पहले सेल करेंगे। हमारा पहला सेल का टारगेट होगा सात सौ इकहत्तर रुपया और हम पहला बाय करेंगे यानी हमारा टारगेट होगा सात सौ पैंसठ रुपया और हमारा दूसरा टारगेट होगा सात सौ सात रुपया का और हम सात सौ सतात्तर रुपये पे स्टॉप लॉस लेके चल सकते हैं। वही अगर मार्केट निकाल यहाँ पर ब्रेक डाउन नहीं देके ब्रेकआउट देता है, इसका पॉसिबिलिटी है नहीं, लेकिन दे सकता है कि मार्केट ऊपर की तरफ जाए। या से दोस्तों आपको जब तक इन दोनों के बीच में रहता है तो आपको कुछ नहीं करना है, जब भी ब्रेकआउट मिल जाता है तो हम जो है इस stock को बाय के लिए जाएंगे। आपको ये जो लेवल देख रहा है ये लेवल होता है तकरीबन, ये लेवल होता है सात सौ सतहत्तर का। तो आज सात सौ सतहत्तर के ऊपर ही हम इस stock को बाय करेंगे, यानी सात सौ सतहत्तर रुपये पे हम बाय करेंगे। सात सौ पचासी रुपया हमारा पहला टारगेट होगा और सात सौ तिहत्तर रुपया हमारा स्टॉप लॉस होगा।
14 January के लिए हमारा जो तीसरा stock होगा वो होगा टेक महिंद्रा। टेक महिंद्रा का इस stock में आपको कल भी प्रोवाइड किया था और आज भी दे रहा हूँ। वो इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि देखिए मार्केट में यहाँ पर एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस जोन पे है। पहले ये जो जोन देख रहा था एक अच्छा खासा सपोर्ट जोन था, लेकिन अब एक रेजिस्टेंस जोन है। देखिए मार्केट ने यहाँ पर सपोर्ट लेके मार्केट ऊपर की तरफ चला गया था, इससे उसके बाद यहाँ पर सपोर्ट लिया ऊपर की तरफ गया, यहाँ पर भी सपोर्ट लेके ऊपर की तरफ चला गया। share Market में एक बात है कि अगर कोई भी सपोर्ट लेवल रेजिस्टेंस लेवल बन जाता है तो एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल बन जाता है। देखिए मार्केट ने यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया, नीचे आ गया, यहाँ पर भी रेजिस्टेंस लेके नीचे आ गया है। वो हो सकता है कि कल मार्केट यहाँ पर रेजिस्टेंस लेंगे, यानी दो तीन रेड कैंडल बनाने के बाद ये नीचे की तरफ आ जाए। तो अगर ऐसा होता है तो हम सबसे पहले इस stock को सेल के लिए जाएंगे। यानी अगर मार्केट ने यहाँ पर जो सत्रह सौ बीस रुपये का जो लेवल है इस लेवल को नीचे आ जाता है तो हम इस stock को सबसे पहले सेल करेंगे। हम इस stock को है सत्रह सौ उन्नीस रुपये पे सेल करेंगे। हमारा पहला टारगेट होगा सत्रह सौ नौ रुपया, हमारा दूसरा टारगेट होगा सोलह सौ छियानवे रुपया और हम सोलह सौ छब्बीस रुपये पे स्टॉप लॉस लेके चल सकते हैं। लेकिन अगर मार्केट ने बाई चांस ये जो लेवल देख रहा है इस रेजिस्टेंस लाइन को तोड़ देता है, यानी इसके ऊपर चले जाता है। मैं आपको हमेशा प्रोवाइड करता हूँ, हमेशा कहता हूँ कि आप कभी भी जल्दबाजी मत कीजिए। आप दो तीन कैंडल देख लीजिए, यहाँ पर आधा घंटा या आप पंद्रह मिनट देख लीजिए, अगर इसे तोड़ देता है तो हम तभी डिसीजन लेंगे। अगर इसे तोड़ के ऊपर जाए तो हम इस stock को जो है सबसे पहले बाय करेंगे। हम इस stock को जो है एक सौ सत्रह सौ छब्बीस रुपया पे बाय करेंगे। यानी ये जो लेवल देख रहे हैं आप, ये लेवल होता है सत्रह सौ पच्चीस रुपया का लेवल। सत्रह सौ छब्बीस रुपया पे हम इस stock को बाय करेंगे। हमारा पहला सेल का टारगेट होगा सत्रह सौ उनतालीस रुपया और हमारा दूसरा टारगेट होगा सत्रह सौ तिरपन रुपया और हम सत्रह सौ बीस रुपये पे स्टॉप लॉस लेके चल सकते हैं। तो चलिए अब हम ये देख लेते हैं कल आपको जो stock हमने दिया था आज के लिए वो मार्केट में आज कैसा रहा है। तो मैं आपको दिया था H D F C bank. इस stock में आपको सिर्फ सेलिंग के लिए दिया था क्योंकि मैं पहले ही कहा था कि इस stock सिर्फ नीचे की तरफ ही जाएगा। तो इस stock का जो मैं एक सौ छप्पन रुपये पे बाय के लिए दिया, सेल के लिए दिया था। तो जैसे इस पर जब बाय किया होंगे और मैं टारगेट दिया था दो एक सौ पचास और एक सौ बयालीस और दोनों ही टारगेट मार्केट में एग्जीक्यूट हो चुका है। कल को मैं आपको जो दूसरा stock दिया था वो था C D S L. C D S L इस stock में आपको कहा था कि जैसे इस रेजिस्टेंस लाइन को तोड़ दे तो हम इसे सेल के बाय के लिए जाएंगे और अगर आप बाय किएंगे तो आपको अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ होगा क्योंकि मैंने आपको एक सौ पंद्रह सौ अड़तीस रुपये पे इसे बाय के लिए दिया था और दो टारगेट दिया था पंद्रह सौ बावन रुपये और पंद्रह सौ अट्ठानवे रुपये और दोनों ही एग्जीक्यूट हो गई है और मार्केट बहुत ऊपर चली गई है, यानी मैं जो दिया था उससे बहुत ज़्यादा ही गए है। तो अगर कल का वीडियो देखा होगा तो आपको अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ होगा। तीसरा stock जो मैं आपको कल प्रोवाइड किया था वो था टेक महिंद्रा। टेक महिंद्रा के इस stock में मैं आपको अगर कहा था कि अगर ऐसा सपोर्ट लेवल को तोड़ के इसके नीचे आए तो आप इसे सेल कीजिए। अगर आप सेल किए होंगे तो आपको अच्छा अच्छा प्रॉफिट हुआ होगा, क्योंकि मैं आपको इस stock को सत्रह सौ उन्नीस रुपये पे सेल के लिए दिया था, यानी कुछ इस पोजीशन पे सेल के लिए दिया था। और मैं आपको दो टारगेट दिया था, सत्रह सौ नौ रुपये और सत्रह सौ छियानबे रुपये। आप देखेंगे तो दोनों ही टारगेट एग्जीक्यूट हो गए हैं। सत्रह सौ यह होता है सत्रह सौ नौ रुपया और सत्रह सौ छियानबे रुपया होता है तकरीबन ये, यानी दोनों ही टारगेट एग्जीक्यूट हो गई। अगर कल का वीडियो आप देखा होगा तो आपको एक अच्छा खासा प्रॉफिट आज मिल चुका होगा।